हेलो दोस्तों आप सिभी को जै मसी की स्वागत किया जाता है कौने धमक्यदार वीडियो में सबसे बड़ा सवाल क्या मसी ही रच्छा बंदन मना सकते हैं या फिर सच में धागा ही मनुष्य की रच्छा कर सकता है इसके बारे में बाइबल में क्या सिच्छा देती है आईए जैसे रोमियों बाराद्य के एक उचन से दो उचन तक हम पर देते बाइबल से प्रूफ अब के लिए इसलिए है भाईयों मैं तुमसे परिम्योंसर की दया इसमनर दिलाकर बिंती करता हूं कि अपने सरीरों को जीवित और पवित्र और परिम्योंसर को भावता हुआ बलिदान करके चड़ाओ यही तुमारी आत्मिक सेवा है और इस संसार के सद्रस न बनो परंत तुमारी बुद्धी के नए हो जाने से तुमारा चाल चलन भी बदलता जाए जिससे तुम परिम्योंसर की भली और भावती और सीद इच्छा को मालूम करते रहो हमारा लच्च है कि संपूर जीवन आत्मिक रधना अपने सरीरों को जीवित और पवित और परिम्योंसर को भावता बलिदान करके चड़ाओ यही तुमारी आत्मिक सेवा है वीडियो को ध्यान से देख लेना वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है परिम्योंसर की द्रष्टी में सभी मानों जिंदगी का लच्च ये है मसी को उतना ही मूल लिवान दिखाया जाता है दिखाया जाए जितना किवा है अराधना का अर्थ है हमारे मन और हिर्दय और सरीरों को परिम्योंसर के मूल लिको और जो पुछवा यहीशु मसी में हमारे लिए है पोलुस का उत्तर है तुम्हारी भूद्धी के नए हो जाने से तुम्हारा चाल्चन भी बदल जाए वे लोग जो ये सो मसीक में विश्वास करते हैं मसी में लहू से खरीदे गए हैं नए बन चुके हैं यदि कोई मसी में है तो वह नई स्रिष्टी है करने मसी में पहले मसी में नहीं थे तो सब कुछ करते थे लिएग तेहुआर मनाते थे मगर अब मसी में एक नई श्रिष्टी है मसी में नया जन्व मिला है तो हमारा चाल्चन भी बदल जाए यदिन नय मनिशितत्त को पहिंदिया है जो अपने स्रज्जन हार के स्वरुख क체 नुसार ज्ञान प्राब्त करने के लिए नया बनता जाता है तुम्हें मसी में नया जन्म दिया गया है और अब तुम प्रति धिन नया बनते जाते हो और सैतानी रीति रिवाज में मत जा और अच्छा बंदन का त्युवार सैतान का वार सैतान में नास करने पर लगा हुआ है बरबाद करने पर लगा हुआ है अभी बाइबल समझ लो अभी बाइबल है समझ लो इसको इस बात को अपने लिए ओचीज मांगो जिसे परिम्योसर के राज को आगे बला सको इसे बेकार मत जाने दो आउसर अभी है समय अभी है इस समय को कीमती समझो क्योंकि आंत के दिनों में शैतान अपना तीर पहुत जोरों से चलाएगा वाइबल बताती है संसार और उसकी अविलसाएं दोनों मिठते जाते हैं पर जो परम्यासुर की इच्छा पर चलता है वह सरदा बना रहे कुछ रहते हैं कुछ नहीं रहते हैं कुछ परम्यासुर की इच्छा को करते हैं और कुछ नहीं करते हैं इस आर्थ में परम्यासुर की इच्छा संद्यों घटित नहीं होती है वाइबल बताती है किसी भी आसुद चीज को मत चुओ यानि हमें ऐसा कोई भी काम नहीं करना करना चाहिए जिसका जूठे धर्मों से नाता हो हमें परमेसर के वच्चन से जानना चाहिए क्या सही है और क्या गलत है ये सुन कहा है तुम मुझे छोड़कर दूसरे को इस्वर करके ना मनना कहा है कहा है आपका विश्वास कहा है आपका भरोसा जैसा लिखा यहुआ मेरा वह मेरा सराड़ स्थान है और उच्छा गण है और परमेश्वर हमारी रच्छा करता है कोई मनुस्य नहीं करता है अभी व्य वक्त है सोचो विचारों और किसकी इच्छा पर चलते हैं और किसको प्रसंद करना चाहेंगे हैसला भी आपका है और चुनाओ भी आपका है चुन लो जिसको चुनना चाहते हो ये सुने का यान मनुस्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राड की हान उठाए तो उससे ख्याला भी होगा मेरे पास धन है दौलत है और मैं मरकर नर्क में ही चला जाओं तो पैसा किस काम का और दौलत किस काम की उतिहुआर किस काम का इसुन का हमारग और सत्य और जियोन में ही हूँ बिना मेरे दौरा कोई पिता के पास नहीं पहुण सकता है इंबरानी और दसद्या के 26 चन में लिखा हुआ है क्योंकि सचाए की पहिचान प्राप्त करने के बाद यद हम जान बूझ कर पाप करते हैं तो पापों के लिए कोई भी बलिदान बाकी नहीं है हाँ दंड का एक भायनक बाट जोना और आग का जोलन बाकी है जो बिर्यद्यों को भसन कर देगा हम येस्व मसी को जानने के बाद भी अगर जान बूझ कर पाप करते हैं तो उसके लिए कोई भी बलिदान बाकी नहीं है बस उसके लिए एक लिए राश्ता है नर्क की आग जिसमें बियोद्यों को डाला जाएगा हमेशा हमेशा के लिए पिर्मिया दोध्या के 37 और 28 चैन में लिखा हुआ है वे काड से कहते हैं तु मेरा बाप है और पत्थर से कहते हैं तुने मुझे जन्व दिया है इस प्रकार उन्होंने मेरी और मुह नहीं पीठ ही फेरी है परन्त वे विपत्त के समय कहते हैं उठकर हमें बचा ले वे काड से वे काड से कहते हैं वे पत्थर से कहते हैं जिनमें स्वास ही नहीं है वे तुम को क्या बचाएंगे उनके आख तो रहती है परन्त वे देख नहीं सकती उनके नाख तो रहती है परन्त वे सूंग नहीं सकती उनके मुत रहता है परन तुए बोल नहीं सकती है परन तुझे देवता तुने बना लिए हैं वह कहा रहे है यह विपत्य के समय तुझे बचा सकते हैं तो अभ्यूट है क्योंकि है यह उदा तेह नवर के ब्राबर देवता भी दिखाएं इसुने का मार्ग और सत्य और चाल चलंद के नुसार तुझे डंड दूंगा और तेरे सारे गिनोंने कामों का फल तुझे भुगताऊंगा परमेसर के पास परमेसर के पास हर एक मनुष्य का लिखा जोखा है परमेसर हर एक मनुष्यों के कामों के नुसार उसे दंड देगा पहला युवना दोध्या के 15 और 17 वचन में लिखा हुआ है तुम ना तो संसार से और ना संसार की वस्तों से प्रेम रखो यदि कोई संसार से प्रेम रखता है तो उसमें पिता का प्रेम नहीं है क्योंकि जो कुछ संसार में है अर्थार्थ सरीर के विलासा और जीवका का घमंड वह पिता की ओर से नहीं है पर तू संसार ही की ओर से है और संसार और इसकी अभिलासाईं दुनों मिठते जाते हैं पर जो पर मियासौर की इच्छा पर चलता है वह शर्वधा बना रहेगा अगर कोई दो नौ में पार रखेगा वह जरूर डूबे गा संसार में क्या है संसार में सारिर का विलासाएं है आखों की विलासाएं है और जीवन का घबंड है और ये सब परम्योसर की तरफ से नहीं है ये सब सैतान की तरफ से है और सैतान और उसकी विलासाएं इच्छाएं दोनों एक दिन नश्ट हो जाएंगी समाफ्त हो जाएंगे परंद जो मसीही परमेसर की इच्छा पर चलेगा वह सुरदा बना रहेगा अब किसी पर अचानक भी पत्या पड़ती है तो वह कुछ भी बाकी नहीं रखता है कहीं मंदिर गुर्दवार पीर फकीर बाबाओं के पास जाते हैं फिर भी उनके जीवन में सांती नहीं है और बाद में उश्या भी ज़्यादा हालत खराब हो जाती है आज मने से कुछ भी बाकी नहीं रखता है तो क्या फाइदा उस्ते हुआ रसे इसुने कहा हमार गुर सत्य और जीवन मैं ही हूँ बिना मेरे दोरा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता है इसु मसी ही वा सीड़ी है जो हमें स्वर्ग तक पहुँचा सकती है एक ही परिमेसर है और वह पर्भूई एसु मसी परिमेशवर ना तो लकड़ी में है और ना तो पत्थर में है परिमेशवर तो अपने पवित्र स्वर्ग में है आज मनुष्य रच्छा बंधन मनाता है एक ही दिन की खुशी और सिर्प एक ही जलग दिखा कर चला जाता है देखे मैं किसी के उपर दोस नहीं लगाता बलकि सत्य को बताना है लोग क्या कहेंगे ओ तो ये इसु मसी में हो गया उसका धर्म बदल गया इसु धर्म नहीं बदलता है इसु जीवन बदलता है आज मनुष्य क्या कर रहा है आज मनुष्य अपनी ही हाथ की बनावी मुर्ति योग आगे शिर जुकाता है चड़ावे चड़ाता है फिर भी उसके जिवन ने सांती नहीं है सांती के वला को पर हुई युश्व मसी दे सकता है युश्व मसी ने कहा जगत की जोती और जीवन का जल मैं हूं जो कोई मेरे पास आएगा वह कभी प्यासा न रहेगा वरन उस से जल की धरायां बहन निकलेंगी ति तुसरा कुरुंतियों चेद्रा के चोधावे से सब्सक्राव पढ़ देती इमयबर से प्रूफ अब के लिए अविश्वासियों के साथ आसमान के जिवन में ना चिटो कि धर्मिक्ता और अधर्म का क्या मेल जोल या जोती और अंधक करूंगा Bible में सप्ष्ट रूप सा सिच्छा देती है जो ये सव मस्क्राइब विश्वास नहीं करते हैं उनके साथ हम इस संसार में नहीं जुत ना है कि जोती अंधियार को ग्राहन नहीं कर सकती है कि कि विश्वासी और विश्वासी का कोई नाताने कोई मेल जो नहीं है इस वीडियो को अपने मसी भाइबनों के पास सेर जरूर कर देना क्या पता आपके एक सेर से लाखो करोड़ वात मैं बढ़ सकती हैं इसके लिए परमिस आपको मुकूर देगा सुर्ग का जिवन देगा तब तक के लिए मिलते लिए नेक्ट वीडियो में आप सभी को जाए म से की गुड़ लग लग